कुछ महीनों से मैं काफी परेशान था, कितना भी बाइक चला लो, अगला दिन बिना किक के बाइक स्टार्ट ही नहीं होती थी। मेरी Pulsar bike की बैटरी हर समय लो ही शो होता और इस तरह होते होते मेरा नई बैटरी कुछ ही महीनों में पूरा तरह से खराब होकर डेड हो गई और मुझे बैटरी रिप्लेस करना पड़ गया। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर मेरा बैटरी इतना जल्दी डेड क्यों हो गई। फिर मैंने इसकी बैटरी को बाइक से डिस्कनेक्ट करके बाहर निकाल दिया और फिर गाड़ी स्टार्ट किया। गाड़ी किक से स्टार्ट तो हुई, लेकिन जरा सा भी एक्सेलरेटर देने या रेस बढ़ाने पर भटभटाकर बंद हो जाती थी। कुल मिलाकर हाल ये हो गया कि बैटरी भी डेड, लेकिन बिना बैटरी लगाए बाइक भी नहीं चला पाए। मैंने चार्जिंग वायर के टर्मिनल पर मल्टीमीटर लगाया जो बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव पर लगता है, और गाड़ी को किक से स्टार्ट करने के बाद वोल्टेज चेक किया तो पाया कि जब गाड़ी नॉर्मल मोड में चालू रहता है तब चार्जिंग वोल्टेज 13 से 14 वोल्ट तक रहता था, लेकिन जैसे ही एक्सेलरेटर बढ़ाते थे तो चार्जिंग वोल्टेज घटकर 5 से 8 वोल्ट के लगभग होने लगता था और गाड़ी बंद होने लगती थी। फिर मैं इस रेगुलेटर को बदलकर सेम मॉडल नंबर का नया लगा दिया और फिर गाड़ी स्टार्ट करके चार्जिंग वोल्टेज चेक किया तो नॉर्मल मोड में 14 और एक्सेलरेटर देने पर 15 वोल्ट मिलने लगा और फिर मेरा बैटरी बार बार और तुरंत खराब होने का प्रॉब्लम ठीक हो गया और missing problem भी ठीक होकर गाड़ी काफी स्मूथली चलने लगा। अगर आपकी बाइक में चार्जिंग वोल्टेज कम से कम 13 तथा एक्सेलरेटर देने पर 15 देती है तो आपकी बाइक का रेगुलेटर बिल्कुल ओके है, लेकिन अगर चार्जिंग वोल्टेज इससे कम या इससे ज्यादा है तब आपका बाइक का रेगुलेटर खराब हो चुका है।